हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर स्वागत है आपके प्यारे स्टूप चैनल मोहित पंडे क्लासेस पर फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ में मैट का चेप्टर नमबर फोर दुई घाप समीकरन इंगलिस में बोलते है इसको हम लोग प्यार से क्वैड्रेटिक की क्वैशन तो इसके लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने एक्सरसाइज 4.2 का कुश्चन नमबर फर्स्ट का सेकेंड पार्ट तक कंपलेट कर लिया था और आज इस वीडियो में हम लोग आगे की कुश्चन को कंपलेट करन आप को सभी वीडियो की लिंक नीचे discussion box में मिल जाएंगे वहां से जाएए आप एक वीडियो देखिए अभी तक इस इफ्टर में ज्यादा ज्यादा चार या पांच वीडियो छोटे-छोटे प्लोड हुए हैं ज्यादा ज्यादा 20-25-25 मिनट-30 मिनट के होंगे वीडियो ओके तो अभी आप लोग देर नहीं हुए हैं जब जागो तभी सभेरा तो आज हम लोग भया आगे की question को करने वाले हैं और भया मज़ा नहीं आएगा जो अगर आज इस वीडियो में तो पैसा जूरता है वापस वह जाए बच्चा परिसान होने की कोई ज़रूरत नहीं ह तो हम लोग आज करेंगे exercise 4.2 का question number first का third part यह आपके सामने लिखा हुआ question ठीक है अब देखियो question number first हमारा कह क्या रहा है गुड़न खंड विधी से निमने दुई घात समीकंडों के मूल ग्यात किजी हमें गुड़न खंड विधी से इसके मूल निकाल ले हैं मूल होती क्या है मैंने first part में ही बता दिया था और आज फिर बता रहा हूं बार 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 बताता हूं बच्चों ताकि आपको रट जाए का रट जाए बच्चा देखो मूल होता क्या है मूल इसके नाम भी कई है मूल होगा कई कई बुक में आपको सुन्यक भी लिखा मिलेगा हल भी गुड़न खंड भी कहेगा सब एक चीज आए बच्चा ठीक है बस नाम अलग अलग है जो जिसको अच्छा लगता है वो लिख देता है तो होता क्या है ये समीकरण का मूल दुई घास समीकरण का मूल तो दुई घास समीकरण में चर्रास का इसमें चर्रास क्या है यक्स त बस वही होता है हमारा क्या मोल तो मतलब इस समीकरण का इस दुईघात समीकरण का हमें एक्स का इस दुईघात समीकरण में हमें यक्स का ऐसा मान निकालना है जिसको हम यहां पर इस समीकरण में एक्स की जगहें पर रखें और सौल करें तो वह 0 हो जाए पूरा तो हम आज कर वाले वीडियो में अगर आप लोगों ने देखा होगा वह वाला वीडियो तो यह वाला आप तक कर डाले होंगे अगर थोड़ी बहुत कैलकुलेशन भी होगी तो आज हम है कैलकुलेशन को भी हम लोग गरदा-गरदा कर देंगे तो चलिए प्यारी जादा नौटन की करने क आदत है मेरी चलिए देखो तो पहला काम क्या करना है step to step समझो रटना नहीं है समझना है कुछ याद करने के लिए नहीं बोलता मैं कभी पहला काम आपको इसमें यह करना है गुड़न खंड विद्धी सॉल्व करने के लिए एक्स यह जो आपके दुई-घास समिक्रण दि ठीक है तो मैंने क्या कहा सबसे पहला step क्या करना है आपको पहले step में x square के गुड़ांक को लेना है उसका गुड़ा करना है किस से अचर पद से अचर पद से जिसमें x ना हो तो देखे इसमें कौन सा पद है जिसमें x नहीं दिख रहा है तो यह तो इस पद से यह जो अचर पद है इसका गुड़ा कर देंगे हम X2 वाले गुड़ांक के साथ तो अंडर रूट 2 के साथ में मल्टिप्लाई करेंगे 5 अंडर रूट 2 को देखिए आएगा क्या अब आप लोग एक चीज़ जानती हैं किसी न किसी न आपको बताया होगा कभी न कभी गलतिस जरूर सुने होंगे कि अगर सेम सेम अंडर रूट लगा है उसके अंदर सेम सेम संख्या है उनको आपस में दो बार मल्टिप्लाई कर रहे हैं तो अंडर रूट हट जाता है ठीक है जैसे अगर कहीं आप अंडर रूट 3 इंटू अंडर रूट 3 देखते हो तो आप इसको हमेशा लिखत अपते हो 3, under root 5 in to under root 5, equal to 5, ठीक है, तो under root 2, under root 2 का multiply क्या हो जाएगा, प्यारे, 2 और फाइब ही है, तो 5 का भी होगा, 5 टू जा, तो सबसे पहला काम क्या है, कि X square का जो गुडांख है, उसको लेना है, और अचरपद जो है, उसका उस दो रहे हैं, में आपस में गुड़ा करदेना है मिलटि देना है हमने गुड़ा करने पर जो आएगा हम उस संख्या को उस संख्या को ऐसी 2 संख्या हो में तोडएं Gul जिनको आपस मिजोर ने एधर धाने पर जो करने पर फिर से वही मिल जाए हमें दस ही मिल जाए तो ऐसी दो संख्याएं लेकिन उससे पहले बच्ची बहुत ज़्यादे कन्फिज रहते कि उन संख्याओं को आपस में जोड़े की घटाएं कैसे पता चलेगा तो उसके लिए आप लोग को मैं बता रहा हूं हामिशा जब इस दस को ऐसी दो संख्याओं में तोड़ेंगे कि उनको आपस में प्लस करने पर एक्स का गुडांक मिले अगर यहां माइनेस लगा होता तो हम ऐसी दो संख्याओं लेते जिनको हम आपस में माइनेस करने पर क्या साथ लेते तो अगर अचरपत के सामने प्लस दिखेगा तो हम ऐसी दो संख्याओं में इसको तोड़ेंगे जिससे हमें x का गुडांक मिले अगर माइनस लगा होता तो इसको हम ऐसी दो संख्याओं में तोड़ते जिनको माइनस करने पर 7 मिले और गुडा करने पर 10 मिले पूरा concept clear है अब आते हैं हम चलिए अब 10 को हम तोड़ेंगे तो 10 को किस में तोड़ेंगे 5 into 2 में देखिए कैसे 5 into 2 equal to 10 देखिए follow हो रहा है roll की नहीं अगर हम 10 को तोड़ेंगे तो 5 into 2 ये होगा क्या 10 तो ये multiply वाला तो follow हो रहा है अब देखिए add करना है तो अगर 5 plus 2 add करोगे तो 7 मतला हमारी वो संख्याएं कौन कौन सी है 5 और 2 तो बस सबसे बड़ी समस्या बस यही होती है कि हम यही तो संख्याओं का पता नहीं लगा पाते हैं तो अब as this सब को note करते से लो under root 2x square प्लस अब इस 7 अब इसी 7 को तोड़ने मोडने की बात की जाती है इसमें तो इस 7 को हमने किसमे तोड़ा 5 और 2 में तो हम इसको क्या लिखेंगे 5 plus 2 ठीक है और x है तो इसको bracket के बाहर लिख दो plus है plus 5 under root 2 equal to 0 हो गया बस अब इस bracket को आप open करिए तो under root 2x square plus 5 का x में multiply 5x plus 2 का x में multiply 2x plus 5 under root 2 equal to 0 ठीक अब इस वाले step में आपको 4 term दिख रही होंगी तो पहले दो term में आपको पहले दो term में और last वाले दो term में हमेशा इस step में आपको common मिलेगा common होता क्या है जो दोनों के पास हो जैसे अकर आप में और हमारे में common की बात की जाए तो common क्या है हमारे पास दो हाथ है आपके पास दो हाथ है तो common क्या हो हाथ हमारे पास भी है आपके पास भी है तो इसी में देखे पहले और दूसरे वाले टर्में ऐसी ऐसी चीज़ देख रहा है आपको यहां पहले वाले टर्में अंडर रूट टू है बट यहां अंडर रूट टू नहीं है अगर ध्यान दी तो यहां एक्स है और यहां भी एक्स देख रहा है तो मतलब एक्स यहां से कॉमन हो सकता है मतलब यहां से एक्स हमें कॉमन मिलेगा ही मिलेगा तो तो हम यहां से X को लेंगे common, ओके, चलिए, तो X को common अगर हम करें यहां से, तो देखे, अब बचेगा क्या, under root 2, और यहां से X square देख रहा है आपको न, X square, X square का क्या मतलब, X square का मतलब X into X, X cube का क्या मतलब होता है, प्यारे, X cube का मतलब X into X, ठीक है, अब X square को हम X into X लिख सक लिखते हैं, तो X को जब हम ले लेंगे common, तो बचेगा, यक्स के बचेगा यक्स, यह वाला यक्स बचेगा न, तो under root 2, X, और प्लस, यहां X अकेला था, हमने common कर लिया, तो भी यहां इसकी कहानी खतम, अब 5, 5 तो बचेगा ही बचेगा, प्लस, यह वाला प्लस हमने यहा आओगा, क्यों, क्योंकि यहां X है, यहां X नहीं है, यहां 2 है, यहां 2 नहीं है, under root 2 है, यहां 5 है, यहां 5 नहीं है, बच देखो प्यारे, यहां है common, आपको बस दिख नहीं रहा है, यहां नजरिया बदलो, देखो हमने क्या कहा, under root 3, under root 3, equal to 3 होता है, under root 5, under root 5, equal to 5 होता ह तो अंडर रूट 2 इंट्व अंडरूट 2 इंट्व थू होटा है तो अगर हम तो को चाहें तो एंट्रूट आउटी पिह सकते हैं की नहीं बिल्कुल लिख सकते हैं मतलब अगर हम हम इस 돼 uh तो क्या लिखा है ये अंडर रूट टूноеरूट तो एक स्टेप में पहले इसको अंडर रूट टू लिखो और ऐगे कारिकरम करो लेकिन आप तो स्मार्ट स्टूडेंट हैना क्योंकि आप मोईंसर से पढ़ रहे हैं तो इतनी अंदर जाने को जरूरत नहीं आप आप इसको आख से देखो, कि ये लिखा है 2, लेकिन अपनी ये खोपडिया से सोचो, कि ये लिखा है under root 2 into under root 2 प्यारे, तो under root 2 यहां भी दिखा, यहां भी दिखा, तो मतलब under root 2 दोनों जगा है, तो under root 2 common हो जाएगा बच्चा, देखिए, under root 2 हो गया common, और यहां क्या बचेगा ना, जी बिल्कुल बचेगा, under root 2 और यक्स है, तो यक्स भी तो बचेगा, प्लस, यहां से under root 2 हमने common कर लिया, यहां अकेला थ under root 2, तो यहां अकेला 5 बचेगा, equal to 0, ठीक है, अब देखिए, इस step में पहुंचनी के बाद में, आपको देखना है कि जो आपकी तो ब्रेकट आएंगे हमेशा, उन दोनों ब्रेकट के अंदर में सेम सेम दिख रहा है नहीं, तो हमारा दोनों ब्रेकट सेम सेम है, under root 2 और यक्स प्लस 5, under root 2 और यक्स प्लस 5, अगर सेम नहीं होगा, तो question आप कहीं न कहीं गलती कर चुके हो बच्छा, लेकिन हमारा ब्रेकट अब हम अगर, under root 2 और यक्स प्लस 5, इसको अगर common करें, तो यहां भी है, यहां से हमने common किया, तो बचेगा क्या, जो बचेगा उसको दूसरे ब्रेकट में लिखो, यहां से जब हमने common किया, तो यहां अकेला यक्स बचा, तो हमने यक्स लिख दिया, अब यह वाला plus हमने यहां लगाया, अब यहां था, यहां से भी तो हमने common किया, तो यहां क्या बचेगा, केवल under root 2, तो under root 2, equal to 0, हो क्या, बस, कहानी खताम है बच्चा, अब एक बार आप इस ब्रेकट के equal में 0 ले लो, एक बार इस ब्रेकट के equal में 0 ले लो, वहां से आपको x की दो value मिलेंग तो हम क्या करते हैं पहले, under root 2, x plus 5, equal to 0, हमें x की value चाहिए, तो सब को एक तरब भेज़ दो, तो पहले जब 5 को इधर भेजेंगे, तो minus 5 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि equal के इधर उधर जाने पर sin, मतलब चिन बदल जाते हैं, जो plus का वो minus का हो जा हमें x की value चाहिए, तो इधर अकेले x को रखो, और सब को इधर भेजो, minus 5, under root 2 x के साथ multiply में था, अगर multiply में रहता है, equal के इधर उधर भेजते हैं, तो वो upon में जाता है, तो x equal to minus 5 upon under root 2 आया, ठीक, ये एक value हो गई, अभी एक value और आएगी, क्या, x plus under root 2 equal to 0, तो x equal to under root 2 को इधर भेजिए, तो minus under root 2 हो गया, प्यारे, ये हो गया, अता, दुई खास समय करण under root 2 x square plus 7 x plus 5 under root 2 equal to 0 के 2 मूल, कौन-कौन से minus 5 upon under root 2 minus under root 2 हैं, बस इतना कर देना है, पूर एक पूरा नंबर आपको मिलेगा, कोई 0.1 नंबर भी आपका काट नहीं सकता, प्यारे, चलिए, तो ये question आपका complete हुआ, इसको मैंने बहुत ही अंदर जाकर, बहुत ही मज़े-मज़े प्यार से हमने इसको किया है, मुझे नहीं लगता कि आपको इसमें कोई doubt होगा, ठीक है, चलिए, अब हम next question को करने वाले हैं, बच्चा, हमारा question number first का fourth part देखिए, 2 x square minus x, 2 x square minus x plus 1 upon 8 equal to 0, यही है, जी सर यही है, question बिलकुल यही है, अब देखिए, यह थोड़ा आपको दिख रहा हुए, इसमें एक term भिन में दी हुई है, upon में, तो इसको हम पहले थोड़ा सा solve करते हैं, ठीक है, ताकि आपके लिए आसानी हो जाए, चाहो तो यह भी कर सकते हो य ठीक है, तो इसलिए आप इसको पहले थोड़ा सा solve करिये, करेंगे कैसे, देखिए, इन सब के upon में कुछ नहीं, तो one, देखो बहुआरे, प्यारे, जिसका कोई नहीं होता है, जिसका कोई नहीं होता है, भगवान होते हैं, भगवान एक हैं, तो जिसके upon में कोई नहीं, उ पसपन को भिन कैसे सॉल करते थे पहले लिजिए तो लिजिए क्या आएगा एट आएगा कि अब वन का एट में डिवाइट किती बार जाएगा एट बार तो एट का मल्टिप्लाई उपर हो जाएगा तो एट उजा शिक्स्टीन एक्स स्क्वाइर अब भिन आनी चाहिए प्य सिर्मानी की की बात नहीं है बच्चों को और नेता लोगों को बहाएगा नहीं चाहिए बच्च्क कियोंकि अगर वो सर्माने लगे बात से तो स्क्राइगा है तो एट का ईट उन्टलाई में 1 उनी नटल्छे यहां 0 और 0 के भियापान में 1 cross multiply तो इसका ये पूरे का multiply इधर 1 से होगा 8 का multiply इधर होगा कहींची गुड़ा cross multiply ठीक है जानते हो न तो हम जानते हैं कोई भी कितनी बड़ी समीकरण हो कोई भी संख्या हो अगर उसका multiply 1 से करते हैं तो उसके कोई प्रभाव नहीं पड़ता as it is वही चीज हमें मिलता है तो मतलब जब इसका हम 1 में multiply करेंगे तो कुछ इसमें बदलाव होने वाला नहीं है भाईया बस आत्मा की संटूस्टी के लिए कर दे रहें multiply 1 से और मिलेगा भाईया वही equal to 8 का 0 में करोगे तो भाईया पूरा बरबाद हो जाएगा और मिलेगा हमें 0 ठीक है आप देखो यहां कोई term आपको इसमें कोई भी term आपको इसमें भेन में नहीं दिख रही है अब आपको इसको बहुत easily solve कर सकते हो कैसे मैंने क्या बता पहला step क्या करना है यहां इस वाले टर में आपको एक्स नहीं नजर आ रहा है तो हमने किया गुड़ा तो हमें मेरा 16 16 मिला बच्चा छोला नहीं 16 16 छोला भटूरा कहिने लगते हो यार पुरा मूट खराब हो जाता है चलिए मजा कर रहा हो क्या रहें seriously मतले न अब इस 16 को हम ऐसी दो संख्याओं में तोड़ेंगे जिनको आपस में तोड़ने और मड़ोडने पर भया एक्स का हमें गुड़ांक मिले इस 16 को ऐसी दो संख्या में तोड़ेंगे जिससे हमें एक्स का गुड़ांक मिले जोड़ने और घटाने पर और गुड़ा करने पर फिर से हमें 16 ही मिले प्यारे ठीक है अब जोड़ें या खटाएं कैसी पता चलेगा तो अचर पद जिस पद में एक्स ना हो उसकी सामने देखें प्लस लगा है कि माइनस तो प्लस लगा है तो मतलब ऐसी तो संख्यां लेनी है जिनको प्लस करने पर हमें 8 मिले प्लस करने पर 8 मिले आपस में ऐसी तो संख्या सोचिए क्या हो सकती है जिनको प्लस करें तो 8 आए और उन्हीं दोनों संख्याओं को आपस में मल्टिप्लाई करें तो 16 आ जाए तो बहुत आसान है भा या चार के पहाड़ा आपका तो ऐसी संख्याएं कौन-कौन है फोर और फोर तो करेंगे क्या 16 एक स्क्वाइर माइनेस अब इस एट को हमने किसमें तोड़ा फोर प्लस फोर में बाहर एक्स रहेगा भाईया वन एक्वल टू जीरो अब आगे तो भाईया सब जनते हो 16 एक्स स्क्वाइर माइनेस कंदर गुड़ा करोगे तो माइनेस फोर फिर फोर का एक्स में मल्टिप्लाई तो माइनेस फोर है माइनेस और प्लस माइनेस फोर अब इस 4 का भी multiply x से तो minus 4 x plus 1 equal to 0 अब यहां से common कीजिए अब देखिए common x तो दोनों में नजर आ रहा है यह common होगा और 4 भी common होगा क्यों क्यों क्योंकि देखो इस 16 को आप क्या यह नहीं लिख सकते हो 4 into 4 ने लिख सकते हो बिलकुल लिख सकते हो चाहे आप 4 into 4 लिखो या 16 लिखो है एक चीज बच्छा तो 16 को 4 into 4 लिखा जा सकता है तो मतलब यहां भी 4 है, यहां भी 4 है, तो 4 common आएगा, यहां भी x, यहां भी x, तो x भी common आएगा, अब 16 को हम क्या लिखे, 4 into 4, तो यह वाला 4 तो हमने common कर लिया, बट यह वाला 4 बचा है न, तो यह वाला 4, और यहां x square, और x square का मतलब x into x, तो यह वाला x common कर लिया हमने, ब यक्सकेला था वो कावन कर लिया कुछ नहीं बचा और जब कुछ नहीं बचेगा तो वन लिख देना भाईया आप मूँ दिखे कुछ बच्चे क्या करते हैं मेरे फ्रेंड्स लोग भी करते थे याद आ रही है वो बातें कि जब कुछ नहीं बसता था तो वहाँ जीरो लिख देते थे तो आप अजी गलती मत करना प्यारे आप यह वाला माइनस हमने यहां लगा दिया अब अगर आप देखिए तो यहां पर आपको कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है यहां फोर है यहां फोर नहीं है यहां यक्स है यहां यक्स नहीं है तो जब कुछ कॉमन नहीं दिखेगा वहां पर कॉमन भी आपको वन लेना है प्यारे क्या लेना है वन ठीक है क्या लेना है वन और वन लेंगे तो जो कुछ है सबको भईया इसे उतार लो 4x plus 1 equal to 0 क्या ये सही है जी नहीं बिलकुल नहीं सही है यहाँ पर ध्यान देना अगर breakout के बाहर माइनिस के साथ में कोई संख्या आपको अमन ले रहे हो तो breakout के अंदर में जहाँ जहाँ plus दिखेगा वहाँ माइनिस कर देना जहाँ माइनिस वहाँ माइनिस कर देना तो यहाँ अकेला प्लस था ना और तो प्लस माइनिस है नहीं तो इसको माइनिस कर दो यह बात ध्यान देना नहीं तो भाईया सब चौपट हो जाएगा अब देखें दोनों breakout हमारे सेम आ रहे हैं थोड़ा भया देखे रहना तब यह खराब है ठीक है 4x-1 4x-1 तो अब इस ब्रेकट को हम लेंगी common तो 4x-1 इसको common किया तो बचेगा क्या जो बचेगा उसको दूसरे ब्रेकट में लिख लो 4x बचेगा यहाँ पे और यह वाला यहाँ से यह ब्रेकट common किया तो यहाँ अकेला 1 बचा और इक्वल में 0 बस हो गया भया एक बार इस ब्रेकट के इक्वल में 0 लो एक बार इस ब्रेकट के इक्वल में 0 लो दी लो लो 4x 1 को इधर भेजो तो प्लस 1 हो जाएगा 4 को इधर भेजे तो अपान में चला गया और एक बार इसके इक्वल में 0 लो 4x-1 इक्वल टू 0 4x इक्वल टू 1 x इक्वल टू 1 अपान 4 हो गया भया अब आपको क्या लिखना है ये आपको थोड़ा सा भया प्यान अपनी चलानी पड़ेगी एक आत्पेश खर्च करना पड़ेगा तो उसके लिए परिशान मत होना प्यारे आपको लिखना क्या है अता है दुई घाच समी करन्ट 2x2-x प्लस 1 अपान 8 इक्वल टू 0 के 2 मूल 1 अपान 4 यो 1 अपान 4 है बस इतना आप लोग को लिखना है यहां भी वही चीज लिखना है अता अंडर रूट 2 x square प्लस 7 x प्लस 5 अंडर रूट 2 इक्वल टू 0 के 2 मूल माइनस 5 अपान अंडर रूट 2 तथा माइनस अंडर रूट 2 है ठीक तो यह आपके से 3rd और 4th पार्ट कंपलिट हुए इसका फटाक से एक साथ स्क्यून सॉट लेना चाहो तो ले सकते हो अगर भाईया लगे आपको काम लायक ले लिया चलिए चलिए पुस्चर नमबर फर्स्ट का लास पार्ट है यह 5 पार्ट लिखा है आपके सामने 100 x square minus 20 x plus 1 equal to 0 पहला काम मैंने क्या बताया है x square का गुडांक जो है उसको भाईया पकड़ी है सबसे पहले तो x square का गुडांक क्या है 100 100 को लिया इसका गुडा किससे करना है अचर पद से जिस पद में x ना नजार आ रहा हो यहां भी है x यहां भी है यहां नहीं है तो है क्या यह 1 अब इसका जब गुडा करेंगे 100 का 1 में तो 100 ही तो मिलेगा भाईया 100 या कम 100 ना हो थे बच्चा हो थे तो अब इस 100 को ऐसी 2 संख्या में तोड़िये कि हमें जोडने हुआ घटाने पर x का गुडांक x का गुडांक क्या है बच्चा 20 है तो 100 को ऐसी 2 संख्या में तोड़िये जिनको आपस में जोडने घटाने पर 20 मिले और गुडा करने पर भाईया फिर से वह मिल जाए 100 मिल जाए बच्चा 100 अब जोड़े या घटाएं कैसे पता चलेगा तो अचरपद जिस पादे में यक सुनाल नजर आए उसमें देखिए उसके सामने प्लस लगा है कि माइनस लगा है तो मतलब ऐसी 2 संख्याएं लेनी है जिनको आपस में प्लस करने पर हमें 20 मिले और आपस में उनको गुड़ा करने पर सवर मिले बच्चा तो चलिए हम सूचते हैं ऐसी संख्याएं क्या हो सकती है तो 10 गुड़े 10 10 दहां 100 और 10 प्लस 10 बड़ाबर 20 तो भाईया बहुत आसान है देखिए यह संख्या है जब आगे कुश्चन आएगा बड़ी बड़ी संख्या है तो उनको भी करने का मैं आपको उसमें क्योंकि आप सोच नहीं पाऊगे संख्या बड़ी बड़ी हो सकती है 24, 25, 28, 30, ऐसे ऐसे तो उनको करने का एक तरीका आपको बताऊँगा लेकिन अभी छोटी-छोटी संख्या मिल लहीं है इसलिए मैं कहता हूँ सोचिए इसलिए कह देता हूँ सोचिए जब बड़ी संख्या मिलेगी तरीका बताऊँगा आपको परिशान नहीं होने का बच्चा चलिए, तो 100x square minus, अब इस 20 को हमने किस में तोड़ा, 10 plus 10 में, ठीक है, 10 plus 10 में, क्योंकि 10 plus 10 equal to 20 ही होता है ना, जी हाँ, अब ब्रेकट खोलिए, 100x square, पहले minus का गुड़ा करेंगे, तो minus 10, अब इस 10 का x में multiply तो 1 हो जाएगा, फिर minus और plus minus 10, फिर इस 10 का x में multiply, x plus 1 equal to 0, अब common देखिए, 100, 100 को क्या लिख सकते हो, 100 को 10 into 10 नहीं लिख सकते हो, जी बिल्कुल लिख सकते हो, और 100 को अगर 10 into 10 लिख सकते हो, मतलब यहाँ 10 आ मिलेगा, यहाँ भी x, यहाँ भी x, तो x भी common, तो 1 तो 10 common मिलेगा, और 1 एक हमें x भी common मिलेगा, यहाँ x square, x square का मतलब x into x, तो यह वाला x हमने common कर लिया, यहाँ बचा हुआ है, तो यहां पर 1 तो 10 बचेगा, क्योंकि हम 100 को 10 into 10 लिख सकते हा, यह वाला 10 हमने common किया, तो यह वाला 10 तो बचेगा ना, तो वह वाला 10 जो बच्छा था उसको लिख दिया, x square, x square को x into x, ये वाला x common किया, ये x बच्छा, तो ये x यहां लिख दो, minus, 10, अकेला था, 10 को common किया, 10 का काम खत्म यहां से, यहां x अकेला था, x को common कर लिया, यकस्का काम भी खतम मतलब यहां कुछ भी नहीं बचा और जब कुछ नहीं बचेगा भईया तब one लिक्षे देना हमेशा ठीक तो यहां क्या बन यहां यह उन सब यह यह अगर ध्यान दो तो कुछ भी common नहीं नज़र आज़ेगा तो आख 150 के भईया one common कर लेना और जो कुछ है सबको चाप देना कि ब्रेकट के बाहर में जो आपने कॉमन लिया है वह देखिए वहाँ पर माइनस तो नहीं है तो यहां पर आ रह्यार माइनिस कमेंâte किसी भी सब्चेक्ट में अगर ब्रेकट के बाहर प्लस नजर आएगा माइनेस कर देना तो यहां हमें प्लस मज़र आ रहा है तो हम यहां माइनेस कर देंगे ठीक है मतलाब यह तो हमारा वाइट बोर्ड था हमने मिटा के कर दिया अब आप क्या प्यां से कर रहे हो तो पहले सब को चाप लोगे फिर उसको काट के मिटा के तब करोगे नहीं आपको ध्यान देना है कि बाहर अगर माइनेस में हम कॉमन ले रहे हैं तो अंदर जो कुछ बचर रहा है उसको नोट करने से पहले देखिए जहां प्लस है वहां माइनेस करते चलिए जहां माइनेस है वहां प्लस जहां प्लस है वहां माइनेस जहां माइनेस है वहां प्लस जहां प्लस है वहां माइनेस चलिए अब दोनों प्रेकट देखिए सेम सेम है कि नहीं तो हमारे दोनों प्रेकट भईया सेम हैं 10x-1 10x-1 मतलब बिल्कुल सही पर जा रहें सही रास्ते पर हम लोग अगर प्रेकट सेम ना होते यहां अगर माइनेस के जगा प्लस भी हो गया होता तो हमारी गलती हो गई होती और नाक रगड़ते रह जाते एंसर कभी नहीं आता प्यारे तो इसलिए हमारे ब्रेकट सेम हैं इसलिए हम आकमूद के कहेंगे कि हम बिल्गुल सही रास्ते पर जा रहें कोई गलत काट नहीं सकता इसको आप देखिए अब यह दोनों प्रेकट सेम सेम हैं तो अब इस ब्रेक यहां से हमने इसको कामन किया तो यहां क्या बचेगा वन इक्वल टू जीरो एक बार इसके इक्वल में जीरो लेलो एक बार इस ब्रेकट के इक्वल में जीरो तो टेन एक्स माइनस वन इक्वल टू जीरो तो टेन एक्स वन को इधर भेजो तो प्लस वन हमें एक्स की वैल 10x equal to plus 1 x equal to 1 upon 10 हो गया काम खतम तो इसका मतलब इसके दो मूल 1 upon 10 और 1 upon 10 तो यह कुस्चन भी आपका complete हुआ मैं थोड़ा सा किनार्य हो जा रहा हूं कोप्चे में आप इसका स्किंस्वाड ले लो ठीक है ले लिया तो या आज के वीडियो आप लोगो कैसा लगा अगर गंटे से ऊपर चला जाएगा नहीं तो प्यारे अब आगे इस इक्ससाइज में जो कुस्चन बचे हुए हैं उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे एक भी कुस्चन नहीं छोड़वाओंगा कितने भी कमजूर से कमजूर चात्र हो मैथ से गणित से उनको मुहब कितने भी कमजूर हो आप लोग प्लस माइनस में भी गलती करते हो एक दो चेप्टर अगर हमसे पढ़ोगे मजा आने लगेगा और मयत के अलामा कुछ छूने मन नहीं करेगा चूनना तो चाहोगे लेकिन नहीं पाओगे किसी को चलिए तो हम लोग मिलेंगे एक नेस्ट व आने खभगे लो.